असलाम लेकूम विवर्स क्या हाल चाल हैं तमाम देखने वालों के? उमीद है सब खेरियत से होंगे और सबसे पहले मेरे चैनल को कर लें सबस्क्राइब तो आज मेरी सिस्टर आई है मेरे गहर और शाम का टाइम है और हमने मंगवाए है समोसे तो जब मेरी सिस्टर मेरे घर आती है तो हम स्मोसे या चिप्स वगरा जरूर खाते हैं शाम के टाइम इस तरह की चीजें खाने का बहुत मज़ा आता है और वैसे भी ये होता है कि जब कोई घर महमान आ जाएं तो फिर शाम के टाइम जो है वो चाय के साथ स्मोसे या चिप्स ज्यादा अची लगती है खाने में और खास तोर पे जब मेरी सिस्टर आई होती है फिर तो पका होता है कि आज स्मोसे खाएंगे और उस दिन हम स्मोसे या चिप्स वगरा जरूर खाते हैं तो अब समुसे खाने के बाद जो है वहें मैं बनाऊंगी रात का खाना गर्मियों में तो रूटीन और होती है क्योंकि गर्मियों में दुपहर के टायूम के खाना बनता है तो तो अब क्यूंकि तकरीबं सर्दी शुरू हो चुकी है और शाम का टाइम जो होता है वो इस तरह को होता है कि टाइम जल्दी से गुज़ता नहीं है तो फिर जो सालन वगारा है वो मैं शाम के टाइम पर बनाती हूं तो साथ ही चनों के साथ मैं रख लूँगी अपनी चाए चाए के बगएर तो जिन्दगी अधूरी है और आज शाम की चाए जो है वो बातों बातों में काफी लेट हो गई नहीं तो हम तीन-चार बज़े शाम की चाए जरूर पीनी होती है चाए के बगएर विल्कल भी गजारा नहीं होता असल में इसकी आदत पाड़ जाएना तो चाए के बगएर रहा नहीं जाता और वैसे भी स्मोसे खाएं स्मोसों के साथ दो चाए का एक अपना ही मदा है और मुझे तो वैसे भी चाए इतनी ज्यारा पसांद आ है जब गर्मी थी चाए जो है है मैं तकरीबन 3-4 गएती थी तो गर्मी नहीं युजी ज्यारा चाए पी अब तो वैसे भी मौसम ठंड़ा है तो बस ऐसे होता है कि कई दफ़ा भी चाए पी के बैठो तो फिर से जब ज़्यादा अच्छी चाए बन जाए न तो फिर से दिल करता है कि एक कप और चाए होनी चाहिए और कई दफ़ा यासे हुआ है कि मैंने एक दफ़ा चाये पीए और फिर से मेरा दिल कर रहा हुता है चाये पीने को और फिर मुझे दुवरा बनानी पड़ती है और अगर कोई घर मेहमान आजाए तो मैं पूछूं कि आपने चाए पीनी है जब वो कहें ना कि नहीं भी चाए हम नहीं पीते तो मुझे ये बात बड़ी अजीब साथ है जाए चाए के बग़ेर किस तरह गजा रहा है तो मैं तो चाए के बग़ेर नहीं रह सकती मुझे चाये बहुत ज्यादा पसंद है और हम पीते भी बहुत ज्यादा चाहें और अमी की तरफ अगर जाएं तो उनके घर में क्यूंके रुटीन है कि नाश्टे से पहले जब सो के उठते हैं तो फॉरण सारे चाये पीते हैं तो जब उदर जाओं तो फिर उनको देखके थोड़ा दिल करता है और पी लेती हूं वैसे मैं सुबो के टाइम जो नाश्टे से पहले वाली चाये होती है वो बिल्कुल भी नहीं पीती नाश्टे के बाद से चाये वाला काम चुरू होता है और फिर सारा दिन तकरीबन 6-7 दफ़ा जो है वो बनती है और पीते हैं तो पहले तो द्राज से तक्वीबन 3-4 दफ़ा मैंने चीज़ें मंगवाई हैं और मेरा जो पज़र्बा कहा लिए हैं कि वो बहुत अच्छा रहा है द्राज से चीज़ें मंगवाने का तो आज भी मैंने कुछ मंगवाया है तो देखते हैं इसमें क्या है जब इस तो इसेग कोई चीज़ आफर करो ना तो पृर इसका यह होता है कि अल्ला करिए तो ऑन लाइन वर्आ से मैंने कभी चीज़ मंगवा लूँ तो पिर मेरा यह होता है कि मैं कोई थोड़ी कीमत वाली जो चीज होती है वो मंगवा के ट्राइ करती हूं तो इस दफ़ा मैंने मंगवाया है टिंट तो टिंट के बारे में मेरी बेहन अची तरह से जानती हूँगी ये एक मेकब की चीज है काफी टाइम पहले मैंने इसना पर लिप एंड चीज टिंट तो अभी इतना असानी से तो नहीं मिलता और ऑक दो किस तरह का है और इस तरह से जब कोई नया पारसल मंगवाओ और उसको खोलना होना तो बड़ी एक एकसाइटमेंट होती है कि अला करे चीज अच्छी निकले वैसे तो जो तीन चार पारसल मैंने पहले मंगवाओ थे वो चीज़ें अच्छी थी इसका नहीं मुझे अभी पता तो देखते हैं किस तरह का है ये तो अभी तक किस को खोल के जो पता चला है जो तस्वीर में था ये बिलकुल भी वो नहीं है यह इस तरह है जैसे नेल पेंट का वो ब्राश होता है कुछ इस तरह का और तकरीबन ड्राइस है मुझे कोई इतना अच्छा नहीं लगा तो इसी तरह से अगर मैंने ओम लाइन तो इस चीज मंगवानी हुआ तो पहले उसको मैं अच्छी तरह सर्च करती हूं कि वह ज्यादा महिंगी तो नहीं है अवल तो मंगवाती नहीं हूं ये तकरीबन चार से पांच भी दफ़ा मैंने मंगवाई है इसके बारे में बहु अब हरा नहीं कि ये क्याए तो फिल हाल तो ये इतना अच्छा तेजर्पा नहीं रहा था पहले जो मैंने में चीजा हैं बहुत अच्छी आंखी एक दराशते मैंने मंगवाईा था फेशल इसके बाद मैंने एक फेस वाश मंगवाईा था और एक दो चीज और तो चलो झाल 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 झाल